Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. तो शुरुआत करने जा रहे हैं हम क्लास, ये जो चल रहा है आपके सामने टॉपिक ये है KVS का जो एग्ज़ाम हुआ है 2023 पीजीटी का, उसका हम सॉल्यूशंस लेकर के आपके सामने आए हैं और टॉपिक चल रहा है सीपीडी, ओके, चाइल्ड पेडागॉजी कह लीजिए। तो इसमें जो सबसे पहला पार्ट आया था वो था understanding the learner, okay, understanding the learner का पार्ट आया था। तो आइए करते हैं कुछ क्वेश्चंस इसके understanding the learner के। क्वेश्चन नंबर 41 देखिए, understanding the learner का क्या है। The proximodistal principle state the development of the body proceeds from. जो प्रॉक्सीमोडिस्टल प्रिंसिपल है वो कह रहा है कि बॉडी का डेवलपमेंट कहाँ होता है, head to leg, leg to head, outward to the centre of the body, the centre of body, the centre of body outward. Okay, तो देखिए क्या कह रहा है, देखिए प्रॉक्सीमोडिस्टल सिद्धांत क्या कहता है कि सिर से पैर, पैर से सिर, बाहर से शरीर के मध्य की ओर या शरीर से मध्य के बाहर की ओर। ओके, आपको बताना है कि जो प्रॉक्सीमोडिस्टल जो डेवलपमेंट है वो कहाँ से कहाँ हुआ करता है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है शरीर के मध्य से बाहर की ओर। प्रॉक्सीमोडिस्टल जो डेवलपमेंट होता है वो from the centre of the body to the outward. तो इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर 4। ओके, यस, तो जिस स्टूडेंट ने आंसर दिया है 2 बिल्कुल गलत है, क्योंकि जो डेवलपमेंट हुई करती है बॉडी की वो सेंटर से लेके बाहर की तरफ जो होती है डेवलप हुआ करती है। ओके, ये तो खुद से भी एक अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जो डेवलपमेंट होता है वो सेंटर से लेकर के बाहर की ओर हुआ करता है। डन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। अ, अगला question, question number 42। Okay, question number 42 देखेंगे कि एडम्स एप्पल, ओके, तो ये जिसने पढ़ा है उसको पता होगा, Adam's apple is an endocrine gland that release hormone and embryonic outward during parental stage, the, the the protruding part of the throat of male adolescents, the protruding part of the throat female adolescents. एक एंडोक्राइन ग्रंथि जो हार्मोन का स्राव करती है, प्रसवपूर्ण स्थिति के दौरान भ्रूण की बाहरी वृद्धि, किशोरों के गले का बाहर निकला हुआ भाग, किशोरियों के गले का बाहर निकला हुआ भाग। तो आपको बताना था कि ये जो एडम्स एप्पल था वो क्या था, ठीक है। चलिए बताइए एडम्स एप्पल क्या था। सो, इसका करेक्ट आंसर था ऑप्शन नंबर 3, किशोरों के गले का बाहर निकला हुआ भाग। ओके, इसको क्या बोल सकते हैं आप लोग, the Protruding part of the throat of the male adolescence, ये जो होता है इसको एडम्स एप्पल का नाम दिया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 42 का ऑप्शन नंबर 3 करेक्ट है। ओके यस, चलिए क्वेश्चन अगला करते हैं, क्वेश्चन नंबर 43 देखिए। Question number 43, uh, no one thought 8 month old child crawl, no one thought 8 month old child crawl, but one day the child started crawling, uh, on the part of child it shows his her. Okay, question number 43 का आंसर बताइए कि 8 माह का बालक रेंगना रे, को रेंगना कोई नहीं सिखाता, किंतु एक दिन बालक जो है रेंगना शुरू कर देता है। बालक की ओर से, अ, यह उसकी किसको दिखाता है? वृद्धि को, विकास को, परिपक्वन को या संरचना विकास को बताता है? बताइए एक बार इसका आंसर क्या होगा। ओके, तो ये बताता है उसके परिपक्वन को। ओके, ये बताता है उसको किसको? परिपक्वन को। बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर विकास लिखा है, जैसे इस स्टूडेंट ने भी इसका आंसर विकास लिखा है, जो कि बिल्कुल गलत है। इसका करेक्ट आंसर है ये उसके परिपक्वन को, यानी कि एक मैच्योरिटी को, अ, मैच्योरेशन को दिखा रहा है कि बच्चा जो है वो क्या हो रहा है, परिपक्व हो रहा है। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर है मैच्योरिटी या ऑप्शन नंबर 3 परिपक्वन। यस, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 44 देखिए, uh, which one of the following is correct option? Development and growth are process and product of maturity. Development and maturity are the product of, uh, growth. Growth and maturity are the process and product of development. Progress and maturity are the process and product of development. देखिए एक बार हिंदी में पढ़ता हूं मैं इस क्वेश्चन को। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? विकास और वृद्धि परिपक्वता की प्रक्रिया एवं उत्पाद है। विकास और वृद्धि परिपक्वता की प्रक्रिया एवं उत्पाद है। विकास और परिपक्वता वृद्धि की प्रक्रिया व उत्पाद है। वृद्धि और परिपक्वता विकास की प्रक्रिया व उत्पाद है। प्रगति और परिपक्वता विकास की प्रक्रिया और उत्पाद है। बेहद ज्यादा कंफ्यूज करने वाला सवाल है, इसका आंसर बताइए आप लोग। ये इंग्लिश में रहा। ओके, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर 2। ओके, तो यहाँ पर जिस स्टूडेंट ने 3 लिखा है बिल्कुल उसे 0 मिलेंगे। ऑप्शन नंबर 2 है इसका, विकास और परिपक्वता वृद्धि की प्रक्रिया व उत्पाद है। मतलब जो विकास है वो विकास और परिपक्वता ये दोनों ही किसके पार्ट हैं? वृद्धि की प्रक्रिया है विकास, और उत्पाद क्या है इसका? परिपक्वता जो है उत्पाद है, ठीक है ना। तो परिपक्वता में एक चीज़ देख लीजिए कि परिपक्वता को चारों जगह उत्पाद कहा गया। यहाँ भी परिपक्वता को उत्पाद बोला गया है, यहाँ भी परिपक्वता को उत्पाद ही बोला गया है, ठीक है ना। तो इसमें ये तो पक्का था कि परिपक्वता जो उत्पाद है, बस विकास क्या है, तो विकास एक प्रक्रिया होती है। विकास जो है किसकी प्रक्रिया है? विकास और परिपक्वता वृद्धि की प्रक्रिया है, विकास वृद्धि की प्रक्रिया है, और परिपक्वता क्या है? इसका उत्पाद है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? टू है। ओके, तो यदि थोड़ा इस पर आप ध्यान देते तो इस क्वेश्चन को किया जा सकता था सही तरीके से। ओके, काफ़ी सारे लोगों ने इसका आंसर गलत दिया है, कहीं थ्री है कहीं फोर है, बट इसका करेक्ट आंसर है टू। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव ये देखिए, on the part of an individual, on the part of an individual the acquisition of values which the society expect to imbibe and practice is known as his her social development, moral development, emotional development and spiritual development. थोड़ा ज़्यादा बेहतर रहता है हिंदी में एक क्वेश्चन को पढ़ा जाए तो ज़्यादा फीलिंग आती है। किसी व्यक्ति की ओर से उन मूल्यों को अर्जित करना जिसकी समाज ग्रहण करने तथा सीख सीखने की आशा करना है, उनको क्या माना जाता है? सामाजिक विकास, नैतिक विकास, भावनात्मक विकास या या आध्यात्मिक विकास। उन मूल्यों को ग्रहण करना, अर्जित करना क्या माना जाता है, बताइए। ओके, तो इसका आंसर जैसे यहां पर इस स्टूडेंट ने टू दिया है, नैतिक विकास। ओके, तो बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर नैतिक विकास ही है यहाँ पर। किसी व्यक्ति के उन मूल्यों को अर्जित करना, बहुत सारे लोगों ने आंसर इसका सामाजिक विकास दिया है, नहीं, जो यहाँ पे बात हो रही है मूल्यों को अर्जित करना, जिस समाज ग्रहण करने तथा सीखने की आशा करना है, मतलब यहाँ पर मॉरलिटी की बात की गई है। ओके, मॉरलिटी की बात की गई है, उन मूल्यों को, उन वैल्यूज को ग्रहण करना जिसकी समाज आपसे एक्सपेक्टेशन रखता है, उसको हम क्या बोलते हैं? नैतिक विकास बोला करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 46 पे आते हैं। 45 हम कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 46 देखिए क्या कह रहा है, in class 8 mathematics the concept simple interest is taught first and then concept of compound interest is taught, then in accordance to the cognitive development of the student, physical development of the student, social development and moral development. बताइए ये कौन सा डेवलपमेंट है? क्वेश्चन नंबर 46 में कौन सा डेवलपमेंट है? देखिए बच्चा जो है सीखेगा, पहले कंसेप्ट बनाएगा सिंपल इंटरेस्ट का, उसके बाद वो कठिन चीज पे जाएगा। तो मतलब बच्चा जो है कॉग्निशन डेवलप कर रहा है, यहाँ पे संज्ञानात्मक विकास की बात करी जा रही है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? संज्ञानात्मक विकास होगा। क्वेश्चन नंबर 46 का ऑप्शन नंबर वन सही होगा। फिजिकल की कोई बात नहीं, शरीर वगैरह नहीं बढ़ रहा है। सोशल भाई समाज की बात ही नहीं हो रही यहाँ पे, बच्चा मन में जो कर रहा है अपने कर रहा है। ओके, मॉरल डेवलपमेंट भी यहाँ पे नहीं हो रहा है, तो करेक्ट आंसर इसका फर्स्ट होना चाहिए। ओके, बिल्कुल से यहाँ पे जिस स्टूडेंट ने किया है उसे फुल मार्क्स मिलेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
In human infant in comparison to the total body length of the head constitute, मतलब पूरे शरीर के तुलना में शरीर जो सिर का भाग होता है वो कितना हुआ करता है। ओके, शरीर, पूरे शरीर यदि पूरी बॉडी है तो इसमें तुलना में सिर का भाग कितना हुआ करता है। सबसे पहले आंसर देखते हैं। इसका आंसर वन बाई एट दिया जिस बच्चे ने, मतलब कि सिर का जो हिस्सा होता है पूरी बॉडी का आठवां हिस्सा होता है। इसका करेक्ट आंसर है इसका करेक्ट आंसर है वन बाई फोर्थ। ओके, ये वन बाई एट नहीं है, जो हिस्सा हुआ करता है, सिर का जो भाग हुआ करता है वो वन बाई फोर होता है, मतलब सिर जो होता है वो कितना होता है, शरीर का वन फोर्थ हुआ करता है। यस, चलिए क्वेश्चन नंबर 48 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 48 क्या कह रहा है देखिए, the infant show general excitement to strong stimulation, this is a sign of their metacognitive skill, cognitive growth, emotional behaviour and socialisation. बच्चा प्रबल उद्दीपन, कौन सा क्वेश्चन है ये, 48 नंबर क्वेश्चन चल रहा है, नोट कर लीजिए इसको। तो 48 क्वेश्चन है ये। बच्चा जो होता है प्रबल उद्दीपन के प्रति सामान्य उत्तेजना दिखाता है, यह उसके किसकी निशानी है? सह संज्ञानात्मक मेटाकॉग्निशन कौशल की, संज्ञानात्मक वृद्धि की, भावनात्मक व्यवहार की या समाजीकरण की। देखिए जो इसका ऑप्शन यहाँ पे दिया गया वन दिया गया, देखते हैं इस स्टूडेंट ने सही किया गलत। क्या सह संज्ञानात्मक मतलब कि मेटाकॉग्निशन कौशल, संज्ञानात्मक वृद्धि, भा-, भावनात्मक व्यवहार, समाजीकरण। अब देखो भाई, इतनी छोटी अवस्था में आप संज्ञानात्मक की बातें करना तो सही नहीं होगा। यहाँ पे बच्चा जो होता है, जैसे टॉफी को दिखा करके उसको हम लालच दे रहे हैं तो उससे उसकी एक तरीके की भावनाएँ जुड़ जाती हैं। तो यहाँ पे आंसर इसका 48 का करेक्ट आंसर क्या है, भावनात्मक व्यवहार। तो यहाँ पर बच्चा जो है भावनात्मक व्यवहार दिखाता है। संज्ञानात्मक की विकास की बात नहीं करेंगे क्योंकि उसने, अ, उद्दीपन है, क्योंकि वो उद्दीपन स्टिमुलस है और स्टिमुलस कोई जो है संज्ञान वहां पर देने का कोई लॉजिक नहीं बनता है। ओके, यस, चलिए अब क्वेश्चन नंबर 49 करते हैं। With respect to the adolescence which of the one is following correct statement, their spiritual development is more visible than their physical development. शारीरिक विकास की अपेक्षा उनका आध्यात्मिक विकास अधिक दिखाई देता है। Their cognitive development is more visible than the physical development. उनका संज्ञानात्मक विकास अधिक दिखाई देता है किसकी तुलना में, शारीरिक विकास की तुलना में। ओके, तीसरा है their cognitive development is more visible than social. उनका सामाजिक विकास जो होता है, the cognitive development is more visible than social development. सामाजिक विकास की अपेक्षा उनका संज्ञानात्मक विकास अधिक दिखाई देता है। And last their physical development is more visible than cognitive development. मतलब संज्ञानात्मक विकास की अपेक्षा उनका शारीरिक विकास अधिक दिखाई देता है। ओके, तो ये देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर कौन सा, क्वेश्चन नंबर 49 का बताइए सोच करके करेक्ट आंसर क्या होगा।
ओके, तो इसका करेक्ट आंसर है डी। ओके, और यहाँ पर भी देखते हैं क्या है, बिल्कुल सही करेक्ट आंसर दी ही दिया स्टूडेंट ने, तो इसको फुल मार्क्स वन मार्क्स दिए जाएँगे। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी क्या देखिए, in case of adolescence the interpersonal and intrapersonal growth pattern shows. देखो इंटर और इंट्रा, इंटर मतलब दो लोगों के बीच की और इंट्रा मतलब खुद के अंदर की। ओके, तो intra interpersonal and intrapersonal growth pattern shows their cognitive development and social development respectively. Okay, moral and social, emotional development and, uh, moral development and social development and cognitive. देखो भाई, इंटर का मतलब होता है आपस में, इंटर का मतलब क्या होता है, इंटरपर्सनल मतलब आपसी और इंट्रा मतलब खुद के। तो क्या होना चाहिए इसका आंसर सोच करके बताइए। ओके, क्वेश्चन नंबर है ये कौन सा, फिफ्टी। ओके, तो बहुत ही सिंपल है क्योंकि बात की जा रही है इंटर मतलब आपस में, तो इंटर मतलब आपस में इसका करेक्ट आंसर फोर होगा। देखिए यहाँ पे गलत कर दिया बच्चे ने। ओके, यहाँ पे देखिए क्या होगा, आ, सामाजिक विकास खुद का और संज्ञानात्मक विकास अंदर की चीज होती है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा फोर। ओके, फोर आंसर इसका करेक्ट होगा। डन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। अ, अगला क्वेश्चन है, in language class of adolescent student the teacher uses an English idiom a leopard can't change his spots, which means a person cannot change his her basic his or her basic nature. The teacher thinks that student cannot understand it as it, uh, it as adolescence is a stage where only concrete thinking dominates. Students may imagine impossible as they have developed abstract thinking so they can understand it. तीसरा है, student may understand it as they can use, uh, use symbolic thinking to derive its meaning. Student cannot understand it as their critical thinking proves that in reality the idiom and its meaning does not synchronize. चलिए चार ऑप्शन दिए गए, हिंदी में पढ़ लेते हैं कि किशोर छात्रों की भाषा, किशोर छात्रों की भाषा की कक्षा में अध्यापक एक अंग्रेजी के मुहावरे a leopard can can't change his spot का प्रयोग करता है, जिसका अर्थ है कि कोई व्यक्ति अपनी मूल प्रवृत्ति को बदल नहीं बदल सकता है। अध्यापक सोचता है कि विद्यार्थी इसे नहीं समझ पाएँगे क्योंकि किशोरावस्था एक ऐसी अवस्था है जहाँ मूर्त चिंतन प्रबल होता है। ओके, विद्यार्थी असंभव की कल्पना कर सकते हैं क्योंकि उसमें अमूर्त चिंतन विकसित हो गया है। ओके, इसीलिए उसमें वे समझ सकते हैं। विद्यार्थी इसे समझ सकते हैं क्योंकि वे इसका अर्थ निकालने के लिए प्रतीकात्मक चिंतन का प्रयोग करते हैं। विद्यार्थी इसे नहीं समझ सकते हैं क्योंकि उनका आलोचनात्मक चिंतन यह सिद्ध करता है कि वास्तविकता में मुहावरे इसका अर्थ समक्रमिक नहीं है। तो चार ऑप्शन दिए गए, बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। देखिए इसमें करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, सेकंड आंसर इसका करेक्ट होगा क्योंकि विद्यार्थी जो है असंभव की कल्पना कर सकते हैं क्योंकि उनमें, हाँ बिल्कुल सही बात है, क्योंकि विद्यार्थी इस स्टेज तक, क्योंकि यहाँ पर देखिए, अ, देखिए किसकी बात की जाती है, एडोलसेंस स्टूडेंट की बात की जा रही है, मतलब बच्चे बड़े हैं, छोटे, बहुत छोटे बच्चे नहीं है कि प्राइमरी के बच्चे हैं, बड़े बच्चे हैं, तो वो आराम से इस चीज़ की कल्पना कर सकते हैं। ओके, असंभव चीज़ों की कल्पना यहाँ पे की जा सकती है, तो उसका करेक्ट आंसर टू होना चाहिए। ओके, यहाँ पे बच्चे ने थ्री लगाया जो कि गलत है, तो इसे जीरो मिलेंगे। इसका करेक्ट आंसर क्या है, टू है। मतलब कि स्टूडेंट may imagine the impossible as they have developed abstract thinking so they can understand it. So correct answer will be two. Done. Next question करते हैं। चलिए अगला देखिए, the term society, यहाँ पे टर्म सोसाइटी के बारे में बात की जा रही है। Okay, the term society is rooted in the word societas which is an African Chinese word, Greek word, Latin word. तो आपको बताना है जो वर्ड सोसाइटी है वो एक वर्ड सोसाइटीआस से डेवलप हुआ है, और सोसाइटीआस जो वर्ड है वो कहाँ से आया है, समाज शब्द का है, सोसाइट्स से डेवलप हुआ है, सोसाइट से। तो आपको बताना है कि ये जो शब्द है ये कहाँ से आया हुआ है। ओके, तो देश आपके सामने दिए गए हैं, कहाँ से आया हुआ है, तो करेक्ट आंसर इसका है लैटिन, लैटिन से ये आया हुआ है। ओके, तो करेक्ट आंसर इसका थ्री लगाया बच्चे ने जो कि गलत है। ओके, ग्रीक सिंबल्स नहीं है ये, ये लैटिन शब्द है। देखिए थोड़ा सा इंग्लिश का यहाँ पे हल्का सा फीलिंग मिल रही है, अफ्रीकन्स नहीं है, चाइनीज तो बिल्कुल भी नहीं है। ओके, ग्रीक अगर होता तो थोड़े से हिब्रू टाइप्स के शब्द होते हैं, तो करेक्ट आंसर इसका थोड़ा सा दिमाग लगाते तो यहाँ पे लैटिन लगाया जा सकता है because English से थोड़ा सा मेल खाता हुआ लेटर है, तो करेक्ट आंसर इसका होगा लैटिन। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 53। देखिए क्वेश्चन नंबर 53 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 53, वो define the word community as a group of group established by man having shared values. वो डिफाइन कम्युनिटी मतलब समाज को किसने परिभाषित किया है एज अ ग्रुप एस्टेब्लिश, समुदाय को शब्द किसने समुदाय शब्द को साझा मूल्यों वाले व्यक्तियों द्वारा स्थापित समूह के रूप में परिभाषित किया। तो ये रटने वाला क्वेश्चन है। कॉमेट, मार्क्स, एरिस्टोटल और डुर्मिक। ओके, किसने समुदाय को परिभाषित किया है? ठीक है, तो कॉम्टे ने, मार्क्स ने, अरस्तु ने और डुर्मिक ने, डुरखिम, डुरखिम है नॉट डुर्मिक। तो बताइए किसने परिभाषित किया? ओके, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या है? अरिस्टोटल, यानी कि अरस्तु है इसका करेक्ट आंसर। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है 54। देखिए in the context of socialisation, तो मैं पिछले क्वेश्चन बता दूं कि इसमें स्टूडेंट ने थ्री पे ऑप्शन लगाया है, सो करेक्ट ऑप्शन है इसमें। अगला क्वेश्चन देखिए 54, in the in context of socialization which of the following is not most appropriately correct statement. Socialization के कंटेक्स्ट में यानी कि समाजीकरण के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सर्वाधिक सही है? अच्छा, सबसे ज्यादा सही पूछा जा रहा है। हम्म, तो पहला, in some culture secondary socialization में प्रोसीड प्राइमरी सोशलाइजेशन, मतलब कुछ संस्कृतियों में द्वितीयक समाजीकरण जो है प्राथमिक समाजीकरण के पहले आता है। Primary socialization and secondary socialization run parallel to each other. Primary प्राथमिक समाजीकरण और द्वितीयक दोनों एक दूसरे के समांतर चलते हैं। दूसरा, secondary socialization takes place only after primary socialization, द्वितीयक जो होता है पहले के बाद ही होता है। Primary socialization and secondary socialization follow an entirely different trajectory, ये दोनों एक दूसरे के अलग अलग रास्तों का अनुकरण करते हैं। सोचिए इसका आंसर क्या होगा, बताइए एक बार। ओके, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर है टू, प्राथमिक समाजीकरण और द्वितीयक समाजीकरण एक दूसरे के समांतर चलते हैं। मैंने थ्योरेटिकल क्लासेस में आप लोगों को पढ़ाया था कि primary socialization and secondary socialization run parallel to each other. चलिए क्वेश्चन नंबर 55 देखते हैं। The adverse situation like COVID nineteen pandemic have led to the increase in enrolment of the formal education, मतलब कि औपचारिक शिक्षा, औपचारिक शिक्षा में नामांकन में वृद्धि हुई है। इंक्रीज इन होम स्कूलिंग, घर में पढ़ाई करने की वृद्धि हुई है। अनुप तीसरा है decrease in enrolment in the non formal education, अनौपचारिक शिक्षा में नामांकन में गिरावट आई है। और इंक्रीज इन ब्रेन ड्रेन, मतलब प्रतिभा का पलायन हुआ है। सोचिए एक बार इसका आंसर क्या होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है टू। ओके, देखिए क्या है कि कोविड की वजह से बच्चों ने घर में पढ़ना शुरू कर दिया है। ओके, और उनके पास क्योंकि पढ़ने के ऑप्शंस थोड़े से कम हो गए थे, तो हालाँकि ऑनलाइन एजुकेशन आया था, मगर हर ऑनलाइन एजुकेशन भी घर में ही हुआ है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हुआ है, घर में पढ़ाई करना, यानी कि होम स्कूलिंग की वृद्धि हुई गई है। तो 55 का जो करेक्ट ऑप्शन है वो क्या हुआ है, टू है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, 56 question, why is curriculum important for the teachers? Teachers के लिए करिकुलम क्यों इंपॉर्टेंट है? एस्टैब्लिश रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड अकाउंटेबिलिटी, यह जिम्मेदारी और जवाबदेही स्थापित करता है। Acts as an control device, यह एक नियंत्रण उपकरण के रूप में कार्य करती है। Develops understanding about preservation and environment, पर्यावरण के परीक्षण के बारे में समझ विकसित करती है। Indicate how to external sources should be utilise for the benefits of the student, यह इंगित करता है कि किस प्रकार से बाहरी स्रोतों का उपयोग करके छात्रों के लाभ के लिए उनमें उपयोग में लाया जा सकता है। 56 क्वेश्चन का बताइए आंसर। यस, तो करेक्ट आंसर इसका यही है, डी है, इंडिकेट करता है कि किस तरीके से बेनिफिट में लिया जा सकता है। तो इसका ऑप्शन फोर होगा। Okay, four option is the correct answer, option number four is correct. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 57। देखिए क्या कह रहा है question number 57, which of the following may not be an important principle for the curriculum organisation? Principle of child centredness, principle of creativity, principle of self learning, principle of flexibility. निम्न में से कौन सा पाठ्य चर्चा का एक महत्वपूर्ण सिद्धांत नहीं है? बाल केंद्रितता का सिद्धांत, सृजनात्मकता का सिद्धांत, स्व अधिगम का सिद्धांत या लचीलापन का सिद्धांत। आपको बताना है कि इसमें से कौन सा जो है कंसेप्ट नहीं है, कौन सा प्रिंसिपल नहीं है। करिकुलम ऑर्गेनाइजेशन मतलब कि पाठ्य चर्चा के निर्माण का इसमें से कौन सा सिद्धांत नहीं है, बताइए एक बार।
ओके, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर है स्व अधिगम का सिद्धांत। देखिए जो आपका पाठ्य चर्चा होती है उसमें क्या होनी चाहिए, उसमें बाल केंद्रित होनी चाहिए, मतलब इसको इंग्लिश में समझो ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। चाइल्ड सेंटर्डनेस होना चाहिए, उसमें क्रिएटिविटी भी होनी चाहिए, उसमें फ्लेक्सिबिलिटी भी होनी चाहिए, बट वो सेल्फ लर्निंग का सिद्धांत वाला नहीं होना चाहिए। ऐसा कोई सिद्धांत प्रिंसिपल नहीं है, आपने बीएड में पढ़ा होगा, तो स्व अधिगम का कोई सिद्धांत नाम की चीज़ नहीं हुआ करती। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number fifty eight. Which of the which one of the following is not an element of the ex experimental experiential learning cycle. Okay, experiential learning cycle बोला गया है कि इसमें से कौन सा तत्व नहीं है, इन निम्नलिखित में से कौन सा अनुभवात्मक अधिगम चक्र का एक अंग नहीं है। ओके, ऑप्शंस क्या क्या इंग्लिश में पढ़ देता हूँ। Concrete experience, reflective observation, critical analysis and active experimentation. कह रहा है इनमें से कौन सा अनुभवात्मक अधिगम अनुभवात्मक अधिगम चक्र का एक अंग नहीं है। प्रत्यक्ष अनुभव, विमर्शक अवलोकन, आलोचनात्मक विश्लेषण एंड क्रियात्मक प्रयोग। तो आपको बताना है कि अनुभवात्मक अधिगम चक्र का कौन सा अंग नहीं है। देखो अंग नहीं है पूछा गया यहाँ पे कि कौन सा इसका पार्ट नहीं है, बताइए एक बार। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, आलोचनात्मक विश्लेषण, मतलब कि क्या बोलते हैं, क्रिटिकल एनालिसिस। क्रिटिकल एनालिसिस जो है वो अनुभवात्मक अधिगम का अनुभवात्मक अधिगम का पार्ट नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर 59 पे आते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 59 क्या कह रहा है, which of the following may not be accomplished by student through self assessment. Okay, छात्रों के स्व आकलन के माध्यम से क्या निष्पादित नहीं हो सकता, मतलब बच्चे जो हैं स्व आकलन सेल्फ असेसमेंट के द्वारा क्या निष्पादित नहीं हो सकता है। Reflection on their own learning, है ना, उन स्वयं के अनु अधिगम पर अनुचिंतन, consolidation after their learning through dialogues, संवाद के माध्यम से अपने अधिगम को संगठित करना, स्किल ऑन मेटाकॉग्निशन, पैरा संज्ञान मेटाकॉग्निशन पर कौशल, identification of the areas of their strength and and of those need improvement, अपने प्रबल पक्ष वाले क्षेत्रों की पहचान वह और वह क्षेत्र जिसमें उसे सुधार सकते हैं। तो आपको बताना है कि छात्रों द्वारा स्व आकलन के माध्यम से क्या निष्पादित नहीं किया जा सकता है। चलिए, तो इसमें भी सारे बच्चों के मिक्स रिस्पॉन्स आए हुए हैं, किसी ने ए, किसी ने बी, किसी ने सी, डी, कुछ भी लगाया हुआ है। और इसका जो करेक्ट आंसर है, इसका जो करेक्ट आंसर है आपके पास में बताइए क्या होगा। इसका करेक्ट आंसर है two option, correct option two है कि बच्चे क्या नहीं कर सकते हैं, consolidation of their learning through dialogue, मतलब कि संवाद के माध्यम से अपने अधिगम को संगठित करना, ये बच्चे नहीं कर सकते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर टू है। ओके, तो यहाँ पे भी जैसे बच्चे ने गलत किया तो इसे जीरो मिलेंगे। इसका करेक्ट ऑप्शन है क्या आपका, two is the correct option. चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी की तरफ।